हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और नई वीडियो के साथ। यार Rank pushing का एपिसोड नंबर एट होने वाला है। तो जैसा कि आप इस टाइम पे मेरा स्कोर देखोगे यार, तो वो लगभग लगभग बारह हज़ार के करीब है। और कल वाली वीडियो में भी इतना ही लगभग लगभग स्कोर था, क्योंकि मैं कल के डेट में गेम ही नहीं खेला हूँ यार। तो आज मेरा करंट रैंकिंग आठ सौ पे आ गया है, जबकि कल के वीडियो में पाँच साढ़े पाँच सौ के आसपास मेरा करंट रैंकिंग था। तो आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना ज़्यादा लोग जो है पुश कर रहे हैं। मैं एक दिन नहीं खेला, उतने में मेरा करंट रैंकिंग डायरेक्ट तीन सौ पीछे चला गया यार। तो अभी मैं कंटिन्यू फिर से खेलना स्टार्ट करूँगा। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर हम लोग इस टाइम पे ब्लू जोन में लैंड कर रहे थे और ब्लू जोन बना था ग्रेवयार्ड पे। तो यहाँ पर एक दो स्क्वाड उतर रहे थे यार, एक दो स्क्वाड उतर रहा था, स्कैनर में दिख रहा था इस टाइम पे मेरे को, लेकिन आपको अभी नहीं दिखेगा क्योंकि ये गेम रिकॉर्डर का रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो है। अब मेरे को मजबूरी में ही गेम रिकॉर्डर से आपको वीडियो रिकॉर्ड करके दिखाना पड़ता है यार, क्योंकि मैं कॉलिंग पर रह के खेलता हूँ, बिल्कुल भी नेट नहीं चलता भाई। तो गेम रिकॉर्डर से रिकॉर्ड करके आपको वीडियो दिखाना पड़ता है, क्योंकि मैं अगर रिकॉर्डर ऑन कर दूँ अपना तो मेरा गेम नहीं चलेगा, मैं खेल ही नहीं पाऊँगा इस तो इसी चक्कर में मेरे को इसमें का रिकॉर्डर से मतलब रिकॉर्ड करके दिखाना पड़ता है। बस कुछ दिनों की बात है, लगभग लगभग एक वीक, उसके बाद मैं रिकॉर्डर से रिकॉर्ड करके वीडियो डालूँगा, क्योंकि चलो छोड़ो यार वो बात मैं फिर कभी बताऊंगा, या फिर जब मैं स्टार्ट करूंगा तो आपको पता चल ही जाएगा कि आगे चल के अभी क्या होने वाला है वन वीक के बाद। तो अभी मैं वो सब अभी मतलब बताने वाला नहीं हूँ, तो अभी गेम प्ले पे ध्यान देते हैं अपना। तो यहाँ पर इस टाइम पे टीममेट तो किल करे जा रहे हैं भाई, मेरा जीरो किल है, मेरे को गन ही नहीं मिल रहा था। वो तो एक टाइम पे मैं मरते मरते बचा था, एक बंदे के हाथ में ए सी ए टी आ गया था, मैं उस पर मतलब उसी गन में कूदा था, लेकिन वो उसके हाथों लग गया, लेकिन मैं जैसे तैसे करके वहाँ से निकल गया। तो फाइनली मेरे को एक बंदा दिखा जिसको मैंने डाउन करके फिनिश भी कर दिया था। तो मेरे को एम फोर वन जेड भी मिल चुका था। अब मेरे को शॉर्ट रेंज वेपन चाहिए था जैसे भी करके, लेकिन इसके लूट बॉक्स में भी मेरे को शॉर्ट रेंज का वेपन कोई भी नहीं मिला। अब ऊपर फाइट चल रहा था तो मैं ऊपर जा ही रहा था, तभी वेंडिंग मशीन की तरफ एक बंदा आया भाई, मेरे को अचानक से दिखा, ये अपने टीममेट को रिवाइव करने आया था, ये अपने स्क्वाड का लास्ट बंदा बचा था यार। तो इसको मैंने उड़ा दिया और दो किल मेरे को फाइनली यहाँ से मिल चुका था। तो अभी यहाँ से कहीं और चलते हैं यार, उसके बाद किल करने का ट्राई करते। तो उधर से मैं निकल ही रहा था, तभी मेरे को इधर बुलसिया में एक बंदा दिखा, ये शायद लूट वगैरह कर रहा था यार। तो इसको मैंने डाउन कर दिया था, तो इसको चलते अभी फिनिश करते हैं। अब इसको उड़ाने के बाद मेरा टोटल तीन किल हो चुका था। अब श्रिंक भी आ रहा था पीछे से, तो अपने को जोन में भी जाना था। तो इधर बुलसिया से हम लोग निकल गए थे, मतलब जोन में जाना स्टार्ट कर दिया था मैं। तभी मेरे को अचानक से एक बंदा दिखा सामने की ओर, ये उछल कूद कर रहा थी। इसको लिटरली मैं इतना ज़्यादा डैमेज किया था यार, ये एक गोली का ही बचा था, लेकिन ऋषि ने इसको डाउन कर दिया था। मेरे को मार्क आ गया था कि मेरा किल चोरी हो गया इस टाइम पे। तो फिर मैं आगे की ओर बढ़ ही रहा था, तभी सामने से एक बंदा कितना सारा मेरे को डैमेज दे देता है भाई।
मतलब कि वो बंदा मेरे को आधे एचपी का छोड़ा था भाई, नब्बे के आसपास मेरा एचपी बचा था। वो तो अच्छा हुआ मेरा वाल लग गया, नहीं तो मैं डाउन होने वाला था। तो यहाँ पर ऋषि जो है डाउन हो जाता है, तो उस बंदे को तो मैंने डाउन कर दिया था। तो सबसे पहले तो इसको मैं रिवाइव कर दिया था। तो एक बंदा उसका टीममेट आ गया भाई उसको रिवाइव करने के लिए। यहाँ पर मैं किल कन्फर्म भी नहीं कर पाया। तो अभी इस टाइम पे देखो यार, इसका एक बंदा यहाँ पर बाहर आकर हीरोगिरी मार रहा है भाई। मतलब इसके बंदे को अभी अभी मैं जस्ट डाउन किया था, फिर भी ये बंदा फाइट कर रहा है, पीछे भगना चाहिए यार इनको। मतलब ऐसे बंदों को मैं क्या बोलूँ, फालतू का अपना रैंक माइनस करवा रहे हैं ये लोग। तो उसको उड़ाने के बाद हम लोग इधर बीमा शक्ति की तरफ आ चुके थे, मेरा चार किल हो चुका था। तो यहाँ पर मेरे को सामने भगता हुआ एक बंदा दिखा जिसको मैंने उड़ा दिया। ये लास्ट बंदा बचा था अपने स्क्वाड का, तो इसका किल मेरे को पूरा का पूरा मिल चुका था, मतलब डाउन नहीं हुआ। तो मैंने गाड़ी पकड़ा और इसको लूट करने के लिए आ गया क्योंकि मेरे को ए आर एम ओ चाहिए था। तभी एक बंदा जो है वो कितना डैमेज कर देता है भाई, शॉर्ट गन का दो गोली मारा मेरे को, वो टू शॉटर का। तो मेरा हेल्थ लगभग लगभग दस का ही बचा था। वो तो अच्छा हुआ कि मैं उस टाइम पे बाइक में बैठ गया और उधर से निकल गया, नहीं तो वो मेरे को मार ही डालता भाई। तो इधर मैं पीछे आकर इसको डाउन कर देता हूँ गाड़ी से उतर कर, और ऋषि भी इससे फाइट कर रहा था। तो मेरे को लग रहा है ऋषि का मैंने इस टाइम पे किल चुरा लिया, लेकिन हिसाब बराबर हो गया भाई, उसने भी अपना एक किल चोरी किया था उस टाइम पे। तो अभी मेरा टोटल छः किल हो चुका था। और गाड़ी लेकर मैं डायरेक्ट पीक के साइड आया तो इधर मेरे को एक बंदा दिख जाता है, तो इसको मैं गाड़ी से उड़ाने का तो ट्राई करता हूँ, लेकिन मतलब नहीं लगा भाई गाड़ी से इसको ठोकर। तो मैंने इसको एम टेन से ही उड़ा दिया, तो फिर इसको भी फिनिश कर दिया मैंने डाउन करके। तो अभी हम इसको थोड़ा बहुत लूट करते हैं यार और वापस से अपना गाड़ी पकड़ते हैं और जोन में जाना स्टार्ट करते हैं। तभी मेरे को यहाँ पर देखो एक बंदा दिख जाता है, ये वही बंदा था भाई जो मतलब जिसके हाथों मैं मरते मरते बचा था ग्रेवयार्ड में। और लिटरली भाई इस बंदे को मैं अचानक से देखा, वहाँ पर भी ग्रेवयार्ड में भी देखा था, तो मतलब ये मेरे को येलो क्रिमिनल दिख रहा था भाई। अचानक से देखा तो ये पूरा का पूरा येलो क्रिमिनल ही दिख रहा था। वो तो नज़दीक में जाने से ये दूसरा निकल जाता था, लेकिन दूर से ये बिल्कुल मतलब येलो क्रिमिनल ही दिखता था। तो यहाँ पर एक बंदा और भगते भगते जा रहा था, तो इस पर मैं एम टेन का सारा गोली उतार दिया भाई। फिर इसको मैं M four A one Z से स्विच करके इसको भी डाउन कर दिया था। अब मेरे को लग रहा था इसका टीममेट यहीं कहीं आसपास ही होगा, तो यहाँ पर मैंने दो तीन लैंड माइन लगा दिया था ताकि वो बंदा फिनिश हो जाए। तो लैंड माइन से भी काफ़ी ज़्यादा डैमेज जो है इंक्रीज़ कर सकते हो आप लोग। लैंड माइन का यूज़ किया करो यार, इससे अच्छा खासा डैमेज जो है इंक्रीज़ होता है। तो यहाँ पर नीचे की तरफ मेरे को एक बंदा भगता हुआ दिखा यार, तो इसको मैं थोड़ा बहुत तो डैमेज कर दिया था। वो बंदा वाल लगा लिया था, लेकिन कहीं और ही वाल लगाया था क्योंकि मैं साइलेंसर लगाया हुआ था, तो उसको पता नहीं चल रहा था कि मैं कहाँ से फायर कर रहा हूँ। और फाइनली इस वाले बंदे को मैंने फिनिश ही कर दिया। ये भी अपनी स्क्वाड का एक लौता बंदा बचा था। और यहाँ ऊपर की तरफ मेरे को एक और लड़की दिखी यार, ये शायद लड़की है, तो इसको भी मैंने डाउन कर दिया। मतलब अभी मेरा ग्यारह किल होने वाला है, दस किल तो ऑलरेडी मेरा हो चुका है और इसको फिनिश करने के बाद मेरा ग्यारह किल हो जाएगा। तो अभी इसको मैं लूट कर ही रहा था, तभी मेरे लेन वाइन से एक बंदे को मतलब एक सौ अंठावन का डैमेज पड़ा भाई। मतलब ये बंदा वहाँ पर देखो भग रहा है अब।
तो इस बंदे को भी अभी मारने चलते यार, ये घर के अंदर जा रहा था तो इसको अचानक से हेड लग गया एक सौ सैंतालीस का, तुक्के तुक्के में ही बोल सकते हो क्योंकि मैं उसको हेड मारा नहीं था, बस बंदे को लगना चाहिए यार, मतलब मैं उतना ज़्यादा हेड नहीं मारता हूँ, बस बंदे मरने चाहिए इतना मारता हूँ, बॉडी शॉट लगे या फिर हेड शॉट लगे, बस बंदे को एमओ मेरा लगना चाहिए, ऐसा मैं सोचता हूँ। तो अभी देखो इस बंदे को तो मैं डाउन कर दिया हूँ, इसको मैं फिनिश करने जा रहा था लेकिन छोड़ो यार, जोन भी आ रहा है तो ये ऑटोमेटिक ही मर जाएगा और फालतू का टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मतलब फिर से किल करने के लिए चलते हैं, ऐसा सोच के मैं आगे की ओर बढ़ना स्टार्ट कर दिया। तो फाइनली इस वाले बंदे का भी किल मेरे को मिल चुका था और इस टाइम पे मेरा टोटल बारह किल हो चुका था यार, और ग्यारह बंदे इस टाइम पे अभी भी अलाइव थे। तो बाकी बंदे कहाँ पर है बिल्कुल भी पता नहीं है। तो अचानक से मेरे को सामने की तरफ एक मिनी मैप में गाड़ी दिखा भाई। अब वो गाड़ी मिनी मैप में अचानक से आया, फिर अचानक से गायब ही हो गया, पता नहीं वो गाड़ी कहाँ पर गया। तो तो मैं एक बात आपको और बोलना चाहता हूँ, बस वन वीक की बात है, उसके बाद मैं रिकॉर्डर से ही रिकॉर्ड करके आपको वीडियो दिखाऊंगा यार, मतलब कुछ ही दिनों की बात है, तब मेरा नेट अच्छे से चलने लगेगा। मैं कुछ जुगाड़ कर रहा हूँ अभी, फिर उसके बाद मेरे को कॉल लगा के खेलना नहीं पड़ेगा, तो मैं वीडियो रिकॉर्ड आसानी से कर सकता हूँ। आप एक बार ट्राई करो यार, अपने दोस्त किसी को भी कॉल लगा लो और उसके बाद गेम खेलो, उसके बाद आप ना वीडियो रिकॉर्डर जो है वो मतलब ऑन करो और वीडियो रिकॉर्ड करने का ट्राई करो। इतना ज़्यादा आपका फ़ोन लैग करेगा यार, मेरा आठ जी बी का फ़ोन है भाई, फिर भी मतलब इतना ज़्यादा लैग करता है कि क्या बताऊँ मैं। तो तीन चार या फिर छः जी बी का तो फिर बात ही छोड़ो भाई, आठ जी बी में भी ठीक से नहीं चलता यार, कॉल लगा के रिकॉर्डिंग करोगे तो। तो मजबूरी में ही मेरे को गेम रिकॉर्डर से रिकॉर्ड करके आपको वीडियो दिखाना पड़ता है। तो एक बंदा देखो यार, ये एम पी फोर्टी पकड़ा हुआ था और मेरा एम टेन रीलोड आ चुका था, इसलिए मैं एम फोर ए वन से ही इसको मार रहा था। इसका मूवमेंट मतलब देखो यार कितना मूवमेंट दिखा रहा था ये बंदा एम पी फोर्टी के साथ। तो फाइनली जैसे तैसे करके इस वाले बंदे को भी मैंने उड़ा दिया था, लेकिन काफ़ी मशक्क़त करना पड़ा इस बंदे को मारने के लिए, क्योंकि थोड़ा मूवमेंट वगैरह दिखाते हैं यार उन बंदों से मेरे को बहुत ज़्यादा डर लगता है। और ख़ासकर जो शॉर्ट गन चलाते हैं वो दो गोली मारते हैं फिर वाल लगा लेते हैं भाई, अपने को मारने का मौका ही नहीं देते। तो इन लोगों से मेरे को बहुत ज़्यादा डर लगता है शॉर्ट गन वालों से। मैं तो खुद चलाता नहीं हूँ, लेकिन शॉर्ट गन वालों से मेरे को काफ़ी ज़्यादा डर लगता है। तो यहाँ पर एक बंदा देखो यार, एम टेन से इसको मारने का ट्राई तो किया था, लेकिन पेन से इसको मैं मार दिया। अब मेरे हाथों पेन जो है गलती से आ गया भाई, मैं ये एम फोर वन को स्विच कर रहा था लेकिन गलती से पेन हाथों में आ गया और मेरे को लगा मेरे हाथों में वो एम फोर वन है, इसलिए मैं फायर बटन को क्लिक किया तो पेन जो है वो ऑटोमेटिक चल गया। तो ये बंदा एक शॉट ही इसको पेन का लगा, शायद अट्ठाईस का लगा था, फिर ये डाउन हो चुका था। अब यहाँ पर एक बंदा मेरे को जस्ट फायर किया था भाई, ये कहाँ पर चला गया मेरे को समझ ही नहीं आया यार। एक मेडिकेट मैंने लगाया, उतने में ये बंदा इधर से गायब हो चुका था। तो इसको मैं ढूंढते ढूंढते मतलब पागल सा हो गया था, ये बंदा दिख ही नहीं रहा था भाई, अचानक से कहीं गायब हो गया ये बंदा। मतलब आपने देखा ही होगा, थोड़ा सा बस टाइम मिला इसको और उतने में ये निकल गया। तो ये बंदा इधर नीचे की तरफ आ चुका था, ड्रॉप के पास था, जो काफ़ी ज़्यादा वाल लगा रहा था। बस ये एक लास्ट का बंदा बचा था यार, हम तो चार है और पांच बंदे अलाइव है, मतलब ये एक लास्ट का बंदा बचा था। मैं इसको जैसे भी करके मारना चाहता था क्योंकि मेरा पंद्रह किल हो जाता अगर उसको मारता तो, लेकिन मेरा चौदह ही किल था, नीतीश ने उसको उड़ा दिया था। तो फाइनली इस वाले मैच में हमको बुइया मिल चुका था यार। तो फिर यही था यार आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।